आलेख क्रमांक एक में x1 बराबर एक, x2 बराबर दो, x3 बराबर तीन, x4 बराबर चार और x5 बराबर पाँच। Y1 बराबर पच्चीस, y2 बराबर पचास, y3 बराबर पचहत्तर, y4 बराबर सौ और y5 बराबर एक सौ पच्चीस। यहाँ पर y2 two minus Y one बटे x2 two minus x one बराबर पचास ऋण पच्चीस बटे दो ऋण एक बराबर पच्चीस बटे एक। Y three minus Y two बटे x three minus x two बराबर पचहत्तर ऋण पचास बटे तीन ऋण दो बराबर पच्चीस बटे एक। इसी तरह से y five minus y four बटे x five minus x four बराबर एक सौ पच्चीस ऋण सौ बटे पाँच ऋण चार बराबर पच्चीस बटे एक। आलेख क्रमांक चार में y two minus y one बटे x two minus x one बराबर तीन ऋण तीन दशमलव पाँच बटे दो ऋण एक बराबर ऋण शून्य दशमलव पाँच। Y three minus y two बटे x three minus x two बराबर दो दशमलव पाँच ऋण तीन दशमलव शून्य बटे तीन ऋण दो बराबर ऋण शून्य दशमलव पाँच इत्यादि। आलेख क्रमांक पाँच में y two minus y one बटे x two minus x one बराबर आठ ऋण चार बटे दो ऋण एक बराबर चार। Y three minus y two बटे x three minus x two बराबर बारह ऋण आठ बटा तीन ऋण दो बराबर चार इत्यादि। हम देख रहे हैं कि आलेख एक, चार और पाँच में से प्रत्येक में y two minus y one बटे x two minus x one बराबर है y three minus y two बटे x three minus x two के। ये कांस्टेंट है, नियत है और इनके आलेख भी सरल रेखा हैं। यानी जहाँ भी आलेख में y two minus y one बटे x two minus x one बराबर y three minus y two बटे x three minus x two बराबर y four minus y three बटे x four minus x three इसी तरह से वाई एन ऋण वाई एन माइनस वन बटे एक्स एन ऋण एक्स एन माइनस वन नियत होंगे, वहाँ आलेख सरल रेखा के रूप में होगा। इस प्रकार के आलेखों में राशियों के बीच के संबंध को रैखिक समीकरण a x plus b y is equal to c या y is equal to m x plus c के रूप में दर्शा सकते हैं। क्या अन्य आलेखों में भी इस प्रकार का कोई संबंध है?
आलेख क्रमांक सात में हम देखते हैं कि y2 two minus Y one बटे x two minus x one बराबर पच्चीस ऋण तेईस बटे सात ऋण छः बराबर दो बटे एक। Y three minus y two बटे x three minus x two बराबर सत्ताईस दशमलव पाँच ऋण पच्चीस बटे आठ ऋण सात बराबर दो दशमलव पाँच बटे एक। Y four minus y three बटे x four minus x three बराबर उनतीस ऋण सत्ताईस दशमलव पाँच बटे नौ ऋण आठ बराबर एक दशमलव पाँच बटे एक इत्यादि। स्पष्ट है कि y two minus y one बटे x two minus x one बराबर नहीं है y three minus y two बटे x three minus x two के, यह भी बराबर नहीं है y four minus y three बटे x four minus x three के। इसी प्रकार का संबंध आप आलेख क्रमांक छः में भी देख सकते हैं। इन दोनों उदाहरणों में y two minus y one बटे x two minus x one तथा y three minus y two बटे x three minus x two और y four minus y three बटे x four minus x three नियत नहीं है, इसलिए इन उदाहरणों में आलेख सरल रेखा नहीं है। करके देखें। अपने विद्यालय के बगीचे के कुछ पौधों की लंबाई को 10 सप्ताह तक कॉपी में नोट कीजिए और प्राप्त आंकड़ों से आलेख खींचकर यह देखिए कि पौधों की लंबाई में किस प्रकार से परिवर्तन हुए हैं। विभिन्न परिस्थितियों में बने आलेख को पढ़ना। अब हम विभिन्न उदाहरणों की सहायता से आलेख को पढ़ना, समझना और उसका विश्लेषण करना सीखेंगे। उदाहरण एक, दो गमलों ए और बी में दो अलग-अलग प्रकार के पौधे लगाए गए हैं, जिनकी ऊंचाइयां पाँच सप्ताह तक हर सप्ताह के अंत में नापी गईं। इन मापों को नीचे आलेख में दर्शाया गया है। आलेख की सहायता से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पांचवें सप्ताह के अंत में दोनों गमलों के पौधों की ऊंचाई बताइए। कौन से सप्ताह में गमले ए के पौधे की ऊंचाई में सबसे अधिक बढ़ोतरी हुई और कितनी? चौथे सप्ताह के अंत में गमले बी के पौधे की ऊंचाई कितनी थी? हल। आलेख में हम देख पाते हैं कि पांचवें सप्ताह के अंत में गमले ए के पौधे की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर और गमले बी के पौधे की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर थी। दूसरे सप्ताह में गमले ए के पौधे की ऊंचाई में 3 सेंटीमीटर की बढ़ोतरी हुई। यह बाद के किसी अन्य सप्ताह में हुई बढ़ोतरी से ज़्यादा थी। चौथे सप्ताह के अंत में गमले बी के पौधे की ऊंचाई 8 सेंटीमीटर थी।
उदाहरण दो, एक ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट मैच के दौरान दो टीमों ए और बी के द्वारा बनाए गए रनों को निम्नांकित आलेख में प्रदर्शित किया गया है। आलेख की सहायता से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, टीम ए ने 16 ओवर तक कितने रन बनाए? दो, किस अंतराल के दौरान टीम ए और टीम बी के रन बनाने की दर सबसे अधिक थी? तीन, किस अंतराल के दौरान टीम ए और टीम बी के रन बनाने की दर सबसे कम थी? चार, आठवें ओवर के पश्चात टीम ए और बी के रनों में कितना अंतर था? पाँच, आलेख को देखकर बताइए कौन सी टीम विजयी हुई? हल। एक, टीम ए ने 16 ओवर में 126 रन बनाए। दो, 16 से 20 ओवर के अंतराल में टीम ए और टीम बी के रन बनाने की दर सबसे अधिक थी। तीन, चार से आठ ओवर के अंतराल में टीम ए के रन बनाने की दर सबसे कम थी तथा टीम बी के रन बनाने की दर आठ से बारह ओवर के अंतराल में सबसे कम थी। चार, आठवें ओवर के पश्चात टीम ए और बी के द्वारा बनाए गए रनों में छह रन का अंतर था। पाँच, आलेख से स्पष्ट है कि इस मैच में टीम बी विजयी हुई। करके देखें। आप भी अपने मित्रों के साथ खेले गए क्रिकेट मैच में बनाए गए रनों को आलेख पर दर्शाइए।